जहां वो विराजमान राम लला के दर्शन करने, पूजन अर्चन करने और उनसे अनुमती लेने के लिए प्रांगण में धीरे-धीरे प्रवेश कर रहे हैं राम रामेती रामेती, रमे रामे मनो रमे, सहस्र नाम तत्तुल्यम, राम नाम वरानने भगवान शिरीराम का नाम लेना ही सहस्र नामों के पुन्य की प्राप्ति कराता है भगवान विश्ण के साक्षात अवतार भगवान शिरीराम का नाम लेना ही, मात्र नाम लेना भर ही लोगों के समस्त कश्टों को, समस्त दुखों को समाप्त कर देता है प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी इस समय पहुच चुके हैं राम लला विराजमान के दर्शन करने के लिए श्रद्धावनत हैं शास्टांग दंडवत हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी और यह वह अक्षण है जिसका युगों-युगों से लोगों को इंतजार था शास्टांग दंडवत हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी राम लला के सामने मर्यादा पुरुषोत्तम के सामने और यह भारतिय सनातन संस्कृति का और कोटी कोटी 130 करोण भारतियों की तरफ से भगवान शिरी राम के सामने नतमस्तक होकर शास्टांग प्रडाम करके अंदिर के निर्मान के लिए आज भूमी पूजन होगा भैप्रकट कृपाला दीन दयाला कोशल्या हितकारी हरशित महतारी मुनिमन हारी अद्भुत रूप विचारी गुम्रान की अरति के पंज़ात उन्हें मालजार मणकरट के अपनी श्रद्धा निवधित करते हुए बहुत ही श्रद्धा और भक्ति भाउ के साथ मानिये प्रधान मंत्री गुराजमान राम लला और उनके भाईयों की पूजन अर्चन करते हुए ये श्रद्धा की ही नहीं वो घड़ियां हैं ये भारतिये संस्कृत का एक ऐसा अनूठा चित्र है जो संपून विश्व में मानवता का एक संदेश अयुध्या की नगरी से निकल कर जा रहा है संसके एक माने विश्व में आप जाठ साली कर लिए रत्रहतों है आरायन बाया करें सल्मृ फर्लिच शर्शुदकन himilal. जय हुएना बाया कंफुड़ा खतरोंं शर्भास शर्खेंग मुखैकन धृत सक्रेंग। आदिते हरने पंने सरभरा सर्भी लिपनासरम, जयाम निजानी इनारा घुम अहाराचि नमा भिस्टां, क्रोश्वाद, तनडया घुतुता, आला आप्रिय। अरी ज़िए भाुगिश्ग अजय भाुजय भाुग्व भव जाना, इसकताृ, घरिद्ध व्यौच्ण हिराम लाला के दर्शन और पूजा अर्चना के बाद अम माननी और प्रधानमंत्री मुख्य पूजा स्थल की ओर जा रहे हैं जहां पर अपसे कुछ तेर बाद अभी जीत मुहुर्त में भूमी पूजन का कारिक्रम होगा प्रधानमंत्री के साथ उत्तरप्रदीश के माननीय मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ यह बहुत ही एतिहासिक और दिव्य अवसर और यहां पर व्रिक्षा रोपन का कारिक्रम है पारी जात का व्रिक्ष प्रधानमंत्री लगा रहे हैं भारतिय संस्कृती में व्रिक्षा रोपन का खास महत्व है और राम लला पर उसर में प्रधानमंत्री इसके माध्यम से संदेश भी देना चाहते हैं प्रक्रति की रक्षा का, पर्यावरण को बचाने का, हर्याली को कायम रखने का और साथ ही साथ आने वाले समय में जैसे जैसे मंदर का निर्मान कारे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ये व्रिक्ष भी अपनी आभा को प्राप्त करेगा और ये प्रितिबध्धता है परियावरण के प्रति हमारे सर्रक्षन की परियावरण सर्रक्षन का मूल मंत्र हमारी सनातन संस्कृति के मूल में ही है हम कहते हैं समुद्र वसने देवी परवतस्तन मंडले विश्णु पत्नी नमस्तुभ्यम पादस परसम खमस्वमेव पुष्प का उन्हों ने पुधरोपड किया है पुष्प को माता कुंती ने अर्जुन से कहा कि पुष्प की पुष्प से उनकी पुजा करने की मनोकामना और आराधना है और ये वेहत विलक्षण, अद्भुत और वेहत कम संख्या में पाया जाने वाला वृक्ष माना जाता है पर्यावरण संख्षण के साथ इसाथ सनातन संस्कृति की परंपरा और भूमी के पृत्वी को माता के स्वरूप में और पर्यावरण और समूचे ग्रह को मानो आवास के रूप में सर्वोत्तम रूप प्रदान करने के लिए एक उदाहरण प्रस्तुत करते हुए प्रदान मंत्री नरेंद्र मोनी ने पौधार ओपड किया पारिजात के वुरिक्षका, रामलला, मंदिर के विराजमान और साथी साथ इस मुख्य कारेक्रम स्थल पर रामायन में लिखी ये चौपाई, पुनी पुनी कितने हो सुने सुनाए, हिये की प्यास बुझत न बुझाए सुलहाने सच है, राम रस का पान कितनी बार भी क्यों न किया जाए मन है कि भरता ही नहीं, राम सिर्फ एक नाम नहीं है, राम मात्र दो अक्षर नहीं है, राम हिंदोस्तान की सांस्कृतिक विरासत है राम हमारी एकता और अखंडता है, राम हमारी आस्था और अस्मिता के सर्वत्तम प्रतीक है और अब माननिय प्रधान मंत्री व्रिक्षा रोपन के बाद पूजास थली की ओर जा रहे हैं जहां पर अभिजात मोहर्त में भूमी पूजन और राम मंदर के शिला न्यास का कारिक्रम होना है भगवान राम आवतार होकर भी चमतकार नहीं करते हर परिस्थित के अनुकूल आचरन करके वह हमेशा पुरुशों में